How to fix
Samsung S3 Neo.
Black and white display problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में black and white screen problem solve कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका जो डिवाइस है सैमसंग का, ठीक है, पुराना टीवी का जो ब्लैक एंड वाइट होते हैं उसका स्क्रीन जैसा यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है, आपका स्क्रीन ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। तो फिर दोस्तों यहाँ पर हो सकते हैं कि आपका बेड टाइम मोड इनेबल हो गया होगा, या फिर डार्क मोड इनेबल हो गया होगा, या फिर कुछ और सेटिंग आपने इनेबल कर दिया होगा जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो को अंत तक देखें, मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या आपको चेक करना है, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, आप सेटिंग पर जाएं। ठीक है, सेटिंग पर जाके दोस्तों डिस्प्ले मोड इनेबल करें और चेक कीजिए यहाँ पर आपका डार्क मोड इनेबल है या बंद है। तो डार्क मोड दोस्तों आप इसको बंद करके आप लाइट मोड को यूज़ कीजिए। ठीक है, लाइट मोड को यूज़ कीजिए, आपको कहीं भी ब्लैक एंड वाइट नज़र नहीं आएगा, सिर्फ वाइट ही आपको शो होगा। उसके बाद आपको नीचे में जाना है, digital wellbeing and parental control पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है बेड टाइम मोड, और आपका जो बेड टाइम मोड है उसको बंद कर देना है। शेड्यूल पे आपको सेट नहीं करना है, कम्प्लीटली बंद कर देना है। ठीक है, आपका बेड टाइम मोड। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पे क्या करना है, डिस्प्ले पर जाना है और आपका एडेप्टिव ब्राइटनेस बंद कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पे आई कंफर्ट शील्ड बंद कर दीजिए और विजिबिलिटी इन्हेंसमेंट पे जाइए। ठीक है, विजिबिलिटी इन्हेंसमेंट, तो यहाँ पे सारे सेटिंग ऑफ होना चाहिए। High contrast theme, high contrast font, highlight button, colour invention, और सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग जो है कलर करेक्शन। ठीक है, तो इसको बंद कर दीजिए। तो इतना करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना और सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल के black and white display problem solve कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.